My dear students, GyanMe welcomes you all. आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट फोर से question number one. Without actually performing the long division, state whether the following rational number will have a terminating decimal expansion और a non terminating repeating decimal expansion. ठीक है, तो हमें सबसे पहले क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करना है, मतलब हमें long division को परफॉर्म नहीं करना है। इसका मतलब क्या होता है कि fifteen divided by sixteen hundred ये कर कर हमें डेसिमल एक्सपांशन को नहीं कैलकुलेट करना है, बट हमें अपने कोई अलग तरीके से बताना है कि भाई बताओ ये जो rational नंबर गिवन है फिफ्टीन अपॉन सिक्स हंड्रेड, इसका टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन होगा या non terminating repeating decimal expansion होगा। तो हम सबसे पहले <clears throat> ये बात को अंडरस्टैंड करते हैं कि कैसे कोई भी एक rational number terminating decimal expansion हो सकता है या नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन हो सकता है। तो टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन वो होगा जिसके डिनोमिनेटर में टू आता हो, फाइव आता हो या टू मल्टीप्लाइड बाय फाइव, इसका कोई भी कॉम्बिनेशन अगर डिनोमिनेटर में आएगा rational नंबर के तो वो क्या होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन। ये बात को चलिए चेक करते हैं। अब देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट टू फाइव एक टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। ठीक है, अब इसको मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा और ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, ये हो गया वन अपॉन फोर, और फोर की जगह पर मैं टू स्क्वायर को भी लिख सकता हूँ, तो ये हो गया मेरा वन अपॉन टू स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या आ रहा है टू, इसलिए इसका डेसिमल एक्सपांशन क्या हो रहा है, टर्मिनेट। अब देखते हैं हम ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव के लिए, तो ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव भी एक टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन ही है, इसको मैं थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड करके लिख सकता हूँ। फिर इसको हम शॉर्ट कर रहे हैं तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और ये हो रहा है फाइव ट्वेंटी ज़ा हंड्रेड। अब हमें वैल्यू मिल रही है सेवन अपॉन ट्वेंटी और डिनोमिनेटर में ट्वेंटी की जगह पर मैं फोर इंटू फाइव कर सकता हूँ और फोर की जगह पर मैं टू स्क्वायर लिख सकता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन सा कॉम्बिनेशन आ रहा है, टू इंटू फाइव का, मतलब इसकी भी जो डेसिमल एक्सपांशन होगा वो टर्मिनेट हो जाएगा। यहाँ पर हम कोई भी एक टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन लिख रहे हैं जैसे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। अब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर को मैं कैसे लिख सकता हूँ, फोर अपॉन हंड्रेड लिख सकता हूँ। ठीक है, अब इसको मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, कैसे शॉर्ट कर रहा हूँ, तो भाई टू टू ज़ा और ये टू फाइव ज़ा टेन और ये टू जीरो ज़ा जीरो, वैल्यू आ रही है two upon fifty. Two upon fifty को और ज़्यादा छोटा मैं कर सकता हूँ, टू वन ज़ा टू टू ज़ा फोर, वन बचा, ये हो जाएगा टू फाइव ज़ा टेन। यहाँ पर वैल्यू आ रही है वन अपॉन ट्वेंटी फाइव और वन अपॉन ट्वेंटी फाइव को मैं कैसे लिख सकता हूँ, फाइव मल्टीप्लाइड बाय फाइव और ये हो जाएगा वन अपॉन फाइव स्क्वायर। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे डिनोमिनेटर में फाइव आ रहा है, वही रीजन से इसका जो डेसिमल एक्सपांशन है वो क्या हो रहा है, टर्मिनेट। मतलब सिंपल टू हो, फाइव हो या टू इंटू फाइव हो, वैसे सारे जितने भी डिनोमिनेटर्स होंगे और उसका rational नंबर ऑलवेज क्या होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन होगा। अब हम देखते हैं कि non terminating repeating decimal expansion क्या होगा, तो जहां पर थ्री हो, सेवन हो, नाइन हो एट हो, या ऐसा कोई भी नंबर हो जो टू फाइव और टू फाइव के कॉम्बिनेशन से नहीं बन रहा है, वैसे सारे rational नंबर क्या होंगे, non terminating but repeating decimal expansion होंगे। अब हमारा क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं जो है हमारा सब क्वेश्चन नंबर फोर, एक न्यू पेज पर। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फिफ्टीन अपॉन क्या था हमारा question, sixteen hundred, fifteen upon six hundred. अब हम डिनोमिनेटर में जो सिक्सटीन हंड्रेड है उसके फैक्टर्स को सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं। सिक्सटीन हंड्रेड के फैक्टर्स को हम कैलकुलेट करते हैं। ओके, यहाँ पर आ जाएगा टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू जीरो ज़ा जीरो, ठीक है। और अगेन टू के टेबल में आ सकता है क्योंकि एक इवन नंबर है। टू फोर ज़ा एट, टू जीरो ज़ा जीरो, टू जीरो ज़ा जीरो। अगेन टू टू ज़ा zero as it is, two one ज़ा जीरो जीरो, टू फाइव ज़ा टेन और टू जीरो ज़ा जीरो। अगेन टू टू ज़ा फोर, वन बचा, टू फाइव ज़ा टेन। अब देखो, अब ये टू के टेबल में ट्वेंटी फाइव नहीं आ सकता तो थ्री का टेबल हम चेक करेंगे। अब थ्री के टेबल में भी ट्वेंटी फाइव नहीं आएगा, उसके बाद में हम फाइव का टेबल चेक करेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव। अब जो हमें फैक्टर्स मिले हैं सिक्सटीन हंड्रेड के वो क्या है, आप देख सकते हैं टू कितनी बार है, one two three four five और सिक्स टाइम्स टू है, तो उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ टू पावर सिक्स, और जो फाइव है वो कितनी बार है, वन टू, तो मैं फाइव पावर टू लिख सकता हूँ। तो सिक्सटीन हंड्रेड के फैक्टर्स क्या है, two power six multiplied by five square. तो यहाँ पर मैं लिखूंगा fifteen upon two power six multiplied by five power two. अब यहाँ पर हमें क्लियर कट दिख रहा है कि यहाँ पर टू मल्टीप्लाइड बाय फाइव का कॉम्बिनेशन आ रहा है, इसका मतलब ये इसका डेसिमल एक्सपांशन क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग। ये rational नंबर का टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन होगा, ये rational नंबर का टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपांशन होगा। और इसी चीज़ को हमें फाइंड करना था और हमने कर लिया है। ओके स्टूडेंट्स, हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में।